नमस्कार दोस्तों, मैं शुक्ला सर। अगर नीट की हम तैयारी करते हैं तो physics, और अगर हम जेई आईआईटी की तैयारी करते हैं तो भी physics. जी हाँ जनाब, physics हमेशा चुनौतीपूर्ण रहा है क्योंकि physics एक बहुत प्यारा सब्जेक्ट है। प्रॉब्लम यह है हमारे भारतीय स्टूडेंट्स का, या कि मैं कह रहा हूं कि टीचरों का भी, कि इसको सही तरीके से बच्चों के ब्रेन में इंस्टॉल किया ही नहीं जाता है। physics को अगर हम देखें ध्यान से तो बहुत आसान सब्जेक्ट है। आज मैं जो आपको ट्रिक्स और टिप्स बताऊंगा, इससे आपकी जेई एडवांस और नीट की physics जो आपको बहुत बड़ी सी लगती है वो बहुत प्यारी लगने लगेगी। आप जानते हैं कि पूरी physics छोटे से एक फार्मूले पे टिकी हुई है, और ये फार्मूला मैं आज आपको बता देता हूं। धैर्य बना करके रखिएगा क्योंकि आपके काम की बातें हो रही हैं। स्किप करोगे तो शायद आपको वो चीज़ ना मिले जो मैं देना चाहता हूं, इसलिए पेशेंस आपके ज़रूरी है। physics को पढ़ने के लिए सबसे पहले थम्स रूल आपको मैं बताता हूं कि आप physics में छोटी-छोटी चीज़ों पर पहले ध्यान दीजिए, क्योंकि ये छोटी चीज़ें मिलकर के ही एक कॉम्प्लेक्स चीज़ें बन जाती हैं। दूसरी बात है कि physics को पढ़ने से पहले आपको mathematics का बढ़िया नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि the language of physics is mathematics. Physics ना तो इंग्लिश में है, ना उर्दू में है और ना हिंदी में है। physics की भाषा है mathematics. जब भी physics बात करेगी तो वो mathematics में ही बात करेगी, ठीक है। तो आपको mathematics का एबीसीडी अच्छे से आना चाहिए, मतलब उसके फॉर्मूले अलजेब्रा के, ट्रिग्नोमेट्री और फिर सेक्शन फार्मूला, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इन सब चीज़ों का एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अगर आप आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं तब तो आपको डिटेल नॉलेज होना चाहिए mathematics का। अगर आप नीट के हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन बेसिक mathematics आपका क्लियर होना चाहिए। अब उसके बाद में देखिए, अब मेन फंडा पे आते हैं कि physics में चार चीजें क्या हैं। एक्चुअल में मेरा फॉर्मूला है डी एफ एल यू। हम इसे अगर मजाकिया तौर से कहें तो हमारा एक वर्ड बनता है डफ्लू, ठीक है। अब इस डफ्लू का अपना मीनिंग होगा और इसी से पूरी physics आपकी क्लियर हो जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं आप देख रहे होंगे। ध्यान से देखिए, डी फॉर डेफिनेशन। यहां पे आपको कोई भी चीजों का डेफिनेशन क्लियर होना चाहिए। जैसे फोर्स है, मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन है, एक्सेलरेशन है, ठीक है, वर्क फंक्शन है, या फिर आपका फ्लक्स है। हर एक लेसन में आपको ढेर सारे डेफिनेशन मिलेंगे। तो डी फॉर डेफिनेशन, आपको पहला फोकस करना है डेफिनेशन को क्लियर करने में। दूसरा देखिए, अगर वो डेफिनेशन है तो उसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं क्योंकि वो एक फिजिकल क्वांटिटी है, तो आपको पता होना चाहिए फॉर्मूला उसको कैलकुलेट करने के लिए। जैसे देखिए, अगर मैं एक एग्जांपल ले लूं तो मैं कहूंगा कि फोर्स। अब फोर्स का तो डेफिनेशन एक होगा, वो आपने मगअप कर लिया, फिर इसका फॉर्मूला होगा, तो yes, F is equal to M A, force is equal to mass into acceleration. तो आपने देखा कि डेफिनेशन और फोर्स। अब फोर्स से रिलेटेड हमारे जितने साइंटिस्ट हैं उन्होंने कुछ रूल्स बनाए होंगे या कुछ उन्हें ऑब्जर्वेशन मिला होगा जिसको उन्होंने लॉ के फॉर्म में दिया गया होगा, जैसे कि Newton's first law, Newton second law, Newton third law, Kepler's law, etcetera. So many laws are there. तो ये लॉ भी होगा। और जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात है वो है you for unit. हर चीजों का यूनिट होता है। अगर इन चार चीजों को बहुत ध्यान से कोई बच्चा करने लगे, हर एक क्वांटिटीज में यही खोजो कि इसका डेफिनेशन क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है, इसका लॉ क्या होगा और इसका यूनिट क्या होगा। ऐसा ही यूनिट में जा सकते हो, बेटर रहेगा। बस पूरी physics धीरे-धीरे आपकी तैयार होने लगेगी। और याद रखो कि physics टीचर पढ़ाए उससे पहले आप पढ़ो उस लेसन को, जिससे आपके दिमाग में एक क्रिस्टल क्लियर आइडिया आ जाएगा कि कौन सा पार्ट इस चैप्टर का आसान है और कौन सा डिफिकल्ट है। जब डिफिकल्ट चीजें रहेंगी तो वो आपको ज़्यादा क्लासरूम में समझते वक्त आसान लगेंगी, क्योंकि जब टीचर बोलेगा तो आपको पहले से ये पता होगा कि आज हमारा टीचर क्या पढ़ा रहा है। देखिए बच्चों, मैं एक मूल मंत्र में बताता हूं, चाहे आईआईटी हो चाहे वो नीट हो, आपकी मेहनत ही आपको सक्सेस देगी। क्योंकि अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो क्लासरूम में तो 100 बच्चे बैठ रहे हैं, वो सभी 100 के 100 ए I R 1 पर क्यों नहीं आ जाते? सेम टीचर उन्हें पढ़ा रहा है, क्योंकि डिफरेंस क्रिएट होता है आपकी मेहनत से। ए I R 1 2 3 उसी बच्चे को मिलता है जो अपनी मेहनत लगाता है, बाकी तो सभी बच्चे क्लासरूम में सेम बैठते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसे प्यार करेंगे और इस बात को समझ पाएंगे। अगले वीडियो को हम जल्दी ही लाएंगे। Thank you very much.